Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे हाई ब्लड प्रेशर के बारे में। हाई ब्लड प्रेशर मतलब कि बीपी जो है वो काफ़ी हाई हो जाना, इंक्रीज होना, कि जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर जो आपका होता है उससे ब्लड प्रेशर जो है वो बढ़ता है। तो ब्लड प्रेशर बढ़ने के कारण क्या होते हैं कि कौन से रीज़न से, कौन से कोजेज़ के कारण आपका ब्लड प्रेशर इंक्रीज होता है। फिर सीखेंगे उसके लक्षण क्या होते हैं, मतलब कि उसके सिम्टम्स और इसके उपाय, मतलब कि कैसे MEDICINES यूज़ की जाती है, क्या अलग अलग आप TREATMENT ले सकते हैं कि जिससे ब्लड प्रेशर जो है वो कंट्रोल में रहता है। तो सीखते हैं आज के लेक्चर में हाई ब्लड प्रेशर के बारे में डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को, TEST SERIES and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आप एंड्रॉयड यूज़र है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से और एक्सेस करिए MEDICINES रिलेटेड कोर्स एक साल तक PharmaRocks के ऐप ऊपर सरल भाषा में अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। तो सीखिए दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning and contraindications के बारे में। तो अभी डाउनलोड करिए एप्लीकेशन PharmaRocks या फिर ये नंबर पे आप कांटेक्ट करके कोर्स जो है वो परचेस कर सकते हैं। तो अब समझते हैं हाई ब्लड प्रेशर के बारे में कि जिसको मेडिकल टर्म्स के अंदर कहा जाता है hypertension. तो hypertension की जो एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है कि जिसके अंदर आपका ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज होता है। तो जो नॉर्मली जो ब्लड प्रेशर मेज़र किया जाता है तो वो ऊपर का ब्लड प्रेशर जो सिस्टोलिक कहा जाता है और नीचे का प्रेशर की जिसको डायस्टोलिक कहा जाता है। तो अगर ये स्टेटिस्टिक्स बनते हैं 120/80 तो ये कंडीशन को कहा जाता है नॉर्मल ब्लड प्रेशर, कि ये कम्प्लीटली नॉर्मल है, हेल्दीनेस का सूचन बनता है ये। पर ये जो है सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दोनों से ब्लड प्रेशर जो है वो बढ़ता जाता है, इंक्रीज होता है कि सिस्टोलिक भी बढ़ रहा है और डायस्टोलिक भी बढ़ रहा है। तो ऐसी कंडीशन को हम कहते हैं hypertension या फिर हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम। तो यहाँ पे चार्ट के द्वारा समझिए तो ज़्यादा आपको अच्छे से समझ में आएगा कि जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर है वो 120 और 80 के बीच में समझो कि है कि और सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर 120 और डायस्टोलिक 80, तो ये हो गया आपका प्रॉपर नॉर्मल ब्लड प्रेशर। पर उससे इंक्रीज होता है कि समझो कि एलिवेटेड है तो 120 से 129 और डायस्टोलिक 80 के आसपास ही रहता है तो उसको एलिवेटेड कहा जाएगा, मतलब कि थोड़ा सा ब्लड प्रेशर आपका जो है वो बढ़ रहा है। पर hypertension की कंडीशन कब कही जाती है कि जब ये ब्लड प्रेशर आप मेज़र करवाते हैं और वो होता है 130 से लेकर एक सौ उनचालीस तक का, कि मतलब कि 130 से लेकर 139 के बीच में जब ब्लड प्रेशर होता है सिस्टोलिक, और डायस्टोलिक भी आप देखो 80 से लेकर 89 के बीच में हो रहा है, तो उसको कहा जाता है हाई ब्लड प्रेशर और स्टेज वन hypertension कहा जाता है। अगर यहाँ से भी ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं होता तो वो 140 से अबव चला जाएगा और, और डायस्टोलिक में 90 से अबव चला जाएगा। तो ऐसी कंडीशन को कहा जाता है स्टेज टू hypertension. और समझो कि 180 से भी ऊपर बढ़ता है सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर और डायस्टोलिक रहता है 120, तो ये कंडीशन जब बनती है इस तरह के स्टेटिस्टिक्स, तो उस वक्त हम उसको कहते हैं सीक मेडिकल अटेंशन, मतलब कि तुरंत पेशेंट को जो वो एडमिट किया जाता है, हॉस्पिटलाइज किया जाता है, प्रॉपर जो उसको सपोर्टिव केयर वगैरह दी जाती है और उसका ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने के लिए प्रॉपर मेडिकल TREATMENT जो है उसको देनी पड़ती है। तो अब जानते हैं कि कौन से अलग अलग रीजंस के कारण ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो सकता है। तो सबसे पहले देखो कि स्ट्रेसफुल लाइफ, यहाँ से हम शुरुआत करते हैं कि अगर आपकी लाइफ में काफ़ी सारा स्ट्रेस है, कि स्ट्रेस वाली आपकी लाइफ है, तो स्ट्रेसफुल लाइफ के कारण ब्लड प्रेशर जो है वो किसी भी पर्सन का इंक्रीज हो सकता है। फिर आप ऐसा खाना खाते हैं कि जिसके अंदर सॉल्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में है। फिर आपकी आर्टरीज जो होती है कि जो ब्लड कैरी करने वाली जो ब्लड वेसल्स होती है वो एबनॉर्मल हो चुकी है, या फिर आपके बॉडी के अंदर ब्लड वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज हो रहा है, या फिर कोई जीनेटिक डिसऑर्डर से आपको तो भी hypertension मतलब कि ब्लड प्रेशर हो सकता है। उसी तरह से कई बार समझे कि कोई हार्मोनल थेरापीज आप लेते हैं तो उस वक्त भी ब्लड प्रेशर इंक्रीज होता है। कुछ लोगों के अंदर प्रेगनेंसी के दौरान ब्लड प्रेशर इंक्रीज होता है। फिर कुछ मेडिकेशंस के कारण भी ब्लड प्रेशर इंक्रीज होते हैं। और हेल्थ कंडीशंस, कैसे कोई बीमारी वगैरह है आपके बॉडी के अंदर तो भी उसके दौरान जो है वो ब्लड प्रेशर के अंदर फ्लक्चुएशंस देखने को मिलते हैं। तो ब्लड प्रेशर जब इंक्रीज होता है तो क्या प्रॉब्लम हो कर, कर सकता है वो, तो उसके कारण विजन लॉस हो सकता है, फिर हार्ट अटैक आ सकता है कि अगर आपका ब्लड प्रेशर कंटिन्यूसली हाई रहता है, हार्ट फेलियर के भी शिकार हो सकते हैं आप, स्ट्रोक हो सकता है, फिर सेक्सुअल डायफंक्शंस देखने को मिलते हैं एंड किडनी डिसीज देखने को मिलेगी या फिर किडनी फेलियर जैसे कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलते हैं अगर आपका आपका ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई रहता है। तो यहाँ पे आप देखो कि कौन से अलग अलग सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो ब्लड प्रेशर जब इंक्रीज होता है कि यहाँ पे जब आप मेज़र करते हो उसका प्रेशर पर्सन का काफ़ी हाई है, तो उसकी असर हार्ट पे होती है, आँखों पे होती है, ब्रेन के अंदर स्ट्रोक करवा सकता है, ब्लड वेसल्स पे उसकी असर होती है और किडनीज पे। तो ये मेजर ऑर्गन्स के ऊपर असर होने के कारण उसके कुछ सिम्टम्स देखें तो पर्सन को जो है वो सर दर्द जैसा फील करेंगे, डिजीनेस जैसा महसूस करता है कोई भी पर्सन, हार्ट रिलेटेड उसको प्रॉब्लम हो सकती है, मतलब कि हमारे दिल से जुड़ी बीमारियां हो सकती हैं, और नाक से जो है वो ब्लड आना चालू हो जाएगा, नोज़ ब्लीडिंग जिसको हम कहते हैं। फिर विज़न में प्रॉब्लम हो सकता है, विज़न आपकी कम हो सकती है, आंखों की रोशनी कम होती जाएगी, फटीग मतलब कि काफ़ी थकान जैसा आप महसूस करोगे, और नमनेस जैसा फील करेंगे आप आपके हाथ और पैरों के अंदर, कि जैसे सेंसेशंस कम हो जाते हैं, ऐसा पर्सन जो है वो फील करते हैं कि जब उनका ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज होता है। तो कॉम्प्लिकेशंस में जैसे हमने बताया अभी कि किडनी डैमेज हो सकती है, हार्ट अटैक आ सकता है, ब्रेन स्ट्रोक आ सकता है, ब्लड वेसल्स आपकी डैमेज हो सकती है, और उसके कारण कई बार अगर वो ब्लड वेसल्स आपके ब्रेन के रीजन्स के अंदर डैमेज होती है तो वहाँ पे वो हेमरेज करवा सकती है कि वो आगे जाके ब्रेन स्ट्रोक्स वगैरह के रीजन बनते हैं। तो ये सब कॉम्प्लिकेशंस जो है वो होते हैं कि अगर आपको ब्लड प्रेशर जो है वो कंटिन्यूसली हाई रहता है। तो सबसे पहले मेडिसिन से पहले हम बात करेंगे कुछ होम रेमेडीज़ की। तो होम रेमेडीज़ के अंदर समझे कि आपके डाइट में जो ये जो इंग्रेडिएंट्स है, जैसे कि आपके डाइट के अंदर जो है वो बनाना जो है वो रेगुलर रहता है, फिर आप जो है वो हरे धनिया, हरे पत्ते वाली सब्जी या फिर हरे धनिया वगैरह खाते हैं, शहद आप लेते हैं और लिमिट में आप मिर्ची वगैरह यूज़ करते हैं, मेथी के दाने आप खाते रहते हैं, फिर जो वाटरमेलन है वो आप लेते हैं, फिर प्याज आप अच्छे से यूज़ करते हैं, कोकोनट ऑयल आप या कोकोनट वाटर आप लेते हैं, लेमन है और गार्लिक वगैरह जो है आप अच्छे से लेते हैं, तो उसके कारण जो है वो ब्लड प्रेशर में काफ़ी फ़ायदे होते हैं। तो प्याज की हम बात करें, ओनियन की बात करें तो ओनियन के अंदर क्या है कि एक फ्लेवेनॉइड्स से भरपूर होता है कि जो क्वारसेटिन करके जो फ्लेवेनॉइड्स होता है वो उसके अंदर प्रेजेंट होता है कि वो क्या करता है और रक्त वाहिनियों को पतला करने में जो है वो मदद करता है कि जिससे और ब्लड प्रेशर जो है वो आपका मेंटेन रहता है। आंवला क्या करता है कि आंवला के सेवन करने से भी आपका ब्लड प्रेशर जो है वो काफ़ी हद तक कंट्रोल में रहते हैं। और लहसुन जो है वो भी काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है। फिर मेथी और अजवाइन का पानी भी आप कॉम्बिनेशन में ले सकते हैं कि ये कुछ होम रेमेडीज़ है। अब बात करते हैं हम मेडिकेशंस की, कि जिसको कहा जाता है एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स, कि अगर आप बीपी के पेशेंट हैं तो ब्लड प्रेशर के जो पेशेंट होते हैं उनको रेगुलरली ये बीपी की गोली जो है वो लेनी होती है, कि जिसको ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ कही जाती है कि ब्लड प्रेशर हाई है या फिर HIGH BP की गोलियाँ या फिर HIGH BP की दवाइयाँ कही जाती है।
तो ये मेडिकेशंस क्या करती है, स्पेशली जो हाई ब्लड प्रेशर होता है उसको ट्रीट करने के लिए जो है वो यूज़ किया जाता है, जिसको हम कहते हैं एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग की। ये ऐसी दवाई है कि जो ब्लड प्रेशर को बढ़ने से रोकती भी है, प्रिवेंट करती है, उसको कंट्रोल करती है और आपका जो hypertension है, हाई ब्लड प्रेशर के जो रीजंस होते हैं उसको भी एलिमिनेट करने में हेल्प करता है। तो यहाँ पे हम देखें तो कुछ डायूरेटिक्स क्लास के जो एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स है कि जैसे कि थायजाइड डायूरेटिक्स के अंदर हाइड्रोक्लोरोथायजाइड यूज़ किया जाता है कि यहाँ पे उसके आप टैबलेट देख सकते हैं कि जो 12.5 मिलीग्राम के डोज में अवेलेबल होते हैं। तो यूजुअली जो ये सब hypertension की जो मेडिकेशंस होती है, HIGH BP की जो दवाइयाँ होती है, वो खासकर वंस अ डे ही प्रिस्क्राइब की जाती है कि दिन में एक ही स्पेसिफिक टाइम पे जो है वो पेशेंट यूज़ करते होते हैं और उनका अगर ब्लड प्रेशर हाई हो तो डॉक्टर के सलाह के अकॉर्डिंग टू और आप प्रॉपर डायग्नोसिस के बाद ही जो है वो दिन में दो बार ले सकते हैं, वरना ज़्यादा से ज़्यादा वन डे की जो टैबलेट्स होती है दिन में एक ही बार लेने से ब्लड प्रेशर जो है वो कंट्रोल में रहता है। फिर क्लोरोथा क्लोरोथालिडोन करके है, इंडापेनमाइड करके है, हाई सीलिंग डाययूरेटिक्स के अंदर फ्यूरेसेमाइड प्रिस्क्राइब की जाती है। कुछ लोगों को स्पायरोनोलैक्टोन या फिर एमिलोराइड जैसे मेडिकेशंस भी प्रिस्क्राइब किए जाते हैं डाययूरेटिक क्लास में से। फिर जो एसी इनहिबिटर्स है कि एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर्स कि वो भी क्या करती है, ब्लड प्रेशर को रिड्यूस करने में हेल्प करती है। जैसे कि यहाँ पे आप देखो कि कुछ फेमस प्रिल वाली जो दवाइयाँ है कि उनके पीछे जो है वो प्रिल लगता है, जैसे कि कैप्टोप्रिल है, एनालेप्रिल है, लिसिनोप्रिल है, पेरिंडोप्रिल है, रामिप्रिल, फॉसिनोप्रिल। तो ये सभी को angiotensin converting enzyme inhibitor ACE inhibitors कहा जाता है कि अगर ये एंजाइम की एक्टिविटी को आप इनहिबिट करते हैं तो आगे जाके ब्लड प्रेशर जो है वो रिड्यूस होता है। तो ये मैकेनिज्म का फ़ायदा लिया जाता है स्पेशली कि जिन लोगों को ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई रहता है तो ऐसे लोगों को ये मेडिकेशंस देने से उनका ब्लड प्रेशर जो है वो फिर से नॉर्मल की रेंज के अंदर रहता है। तीसरा हम पॉपुलर क्लास देखें तो एंजियोटेंसिन वन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट जो कहा जाता है कि E T one receptor blockers भी उसको कहा जाता है कि जिसके लॉसार्टन है, कैंडेसार्टन है, इर्बेसार्टन, वालसार्टन एंड टेलमिसार्टन। तो ये इनमें से कोई भी एक मेडिकेशंस आपको जो है वो प्रिस्क्राइब कर सकते हैं आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स, कि आपको चाहे लॉसार्टन प्रिस्क्राइब करते हैं या फिर वालसार्टन है, टेलमिसार्टन है, तो पेशेंट के कंडीशंस के अकॉर्डिंग टू ये मेडिकेशंस जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। साथ ही साथ देखना होता है कि ये मेडिकेशन उसको सूट कर रही है या नहीं। तो अगर ये गोली या फिर ये दवाई आपको सूट हो जाती है तो फिर इसको जो है वो कंटिन्यू करते हैं और हर वीक आप एक बार जो है वो आपका ब्लड प्रेशर चेक करवाते हैं एक महीने तक, और उसके बाद जो है वो डोज फिर से चेंज कर सकते हैं या फिर डोज को कम भी कर सकते हैं।
डायरेक्ट रेनिन इनहिबिटर्स के अंदर हम देखें तो एलिस्किरिन करके काफ़ी फेमस मेडिकेशन है कि जो स्पेशली क्या करती है, इनहिबिट करती है first and rate limiting step of renin angiotensin aldosterone system की, जिसको हम रास सिस्टम कहते हैं। और स्पेशली जो कन्वर्जन होता है एंजियोटेंसिनोजन में से जो एंजियोटेंसिन वन बनता है, तो उस वक्त ये एंजाइम की जो ज़रूरत होती है उनको इनहिबिट करके ये मेडिकेशन अपना काम करती है। तो इसका नाम है एलिस्किरिन। यहाँ पे उसके कुछ पॉपुलर ब्रांड्स आप देख सकते हैं एलिस्किरिन के, कि एक जो नोवार्टिस का आप प्रोडक्ट देख सकते हैं अलग अलग उसके ब्रांड नेम के साथ। तो ये 150 मिलीग्राम के फिल्म कोटेड टैबलेट्स और यहाँ पे भी आप उसके 150 मिलीग्राम के टैबलेट्स देख सकते हैं। फिर कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स की हम बात करें तो उसके अंदर वेमा वेरापामिल है, डिल्टियाज़म है, nifedipine, felodipine, amlodipine, nitrendipine and lacidipine जैसे मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब की जाती है। यहाँ पे आप देखो वेरापामिल का जो टैबलेट है 400 मिलीग्राम 40 मिलीग्राम की डोज में अवेलेबल है, तो ये भी खासकर once a day patient use करते हैं। फिर निफेडिपिन है तो भी उसको खासकर वंस अ डे यूज़ किया जाता है और ज़रूरत पड़ने पर ही उसका डोज इंक्रीज़ किया जाता है। फिर आप एम्लोडिपिन देखो एटेनॉल के साथ कॉम्बिनेशन में, तो बहुत सारे एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स आप कई बार कॉम्बिनेशन में भी देखोगे कि अगर पेशेंट को इसके सिंगल यूज़ से ठीक नहीं हो रहा तो उस वक्त ऐसे दो अलग अलग क्लास की एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स के कॉम्बिनेशंस भी यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स के साथ जो प्रोप्रानोलॉल है, बीटा एड्रीनर्जिक ड्रग, वो कॉम्बिनेशन में है। तो प्रोप्रानोलॉल है, मेटाप्रोलोल, एटेनोलॉल जैसे मेडिकेशंस काफ़ी पॉपुलर है और बीटा ब्लॉकर्स में से। तो एटेनोलॉल 25 मिलीग्राम का आप देखो, प्रोप्रानोलॉल 40 मिलीग्राम और मेटाप्रोलोल है जो है वो 50 मिलीग्राम की जो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। फिर alpha and beta adrenergic blockers जो कहा जाता है कि अल्फा भी ब्लॉक करता है बीटा भी, तो उसमें लेबेटालॉल और कार्वेडिलॉल करके हैं। तो लेबेटालॉल का आप देख सकते हैं यहाँ पे टैबलेट की जिसकी स्ट्रेंथ है 100 मिलीग्राम और कार्वेडिलॉल का जो टैबलेट देख सकते हैं कि जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं उसका कॉम्बिनेशन। तो कार्वेजोन करके जो 3.125 का जो उसका प्रोडक्ट है वो काफ़ी फेमस है और वो भी ब्लड प्रेशर को जो है वो रिड्यूस करने के लिए, उसको मेंटेन करने के लिए यूज़ की जाती है। आगे देखें तो अल्फा ब्लॉकर्स में से प्राजोसिन है, तेराजोसिन है, डॉक्साजोसिन, फिनो फेंटोलामाइन है एंड फिनोक्सीबेंजामाइन। तो उसके अंदर ये जोसिन्स वाली ये जो तीन मेडिकेशन है वो सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है अल्फा ब्लॉकर्स की। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राजोसिन का ये हाइड्रोक्लोराइड सॉल्ट के साथ उसका फॉर्मुलेशंस देख सकते हैं कि जिसकी स्ट्रेंथ है फाइव मिलीग्राम के टैबलेट।
तो ये पेशेंट खासकर ये भी वंस अ डे जो है वो यूज़ करते हैं ओडी के अंदर कि दिन में एक ही बार लेने से उनका ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहता है। सेंट्रल सिम्पैथोलाइटिक्स के अंदर समझो कि आगे जो हमने मेडिकेशंस की बात की उससे ब्लड प्रेशर प्रॉपर कंट्रोल में नहीं हो रहा तो उस वक्त क्लोनिडीन का आपके पास एक ऑप्शन रहता है। फिर मिथाइल डोपा का भी आपके पास एक ऑप्शन रहता है। वासोडाइलेटर्स की हम बात करें तो हाइड्रेलेजिन भी कई बार प्रिस्क्राइब की जाती है, मिनोक्सिडिल है, डाइजॉक्साइड है और आर्टेरियल वीनस के अंदर हम देखिए तो सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड, तो ये इंजेक्शन के थ्रू दिया जाता है, स्पेशली आईवी इन्फ्यूज़न के अंदर दिया जाता है ये। और हाइड्रेलेजेंस वगैरह है, मिनोक्सिडिल, डाइजोक्सन वगैरह, इस तरह से प्रॉपर उनके डोजेस जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं, जिसके अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं हाइड्रेलेजिन जो है वो 25 मिलीग्राम के यहाँ पे टैबलेट्स जो है वो आप चेक कर सकते हैं। अब ये मेडिकेशंस के कुछ हम कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स देखें तो कुछ लोगों को कॉफ जैसा फील होता है, कुछ केसेस में डायरिया हो जाते हैं, मतलब कि दस्त हो जाना, कॉन्स्टिपेशन हो जाना, डिजीनेस फील करते हैं कुछ पेशेंट, या फिर लाइट हेडेडनेस, मतलब कि थोड़ा सा आपको दर्द होता हो, हेडेक जैसा, सर दर्द जैसा फील करे, डिजीनेस फील करते हैं कि जैसे नींद आती रहे। इरेक्शन के प्रॉब्लम्स कुछ पेशेंट्स में देखे जाते हैं कि इरेक्टाइल डाइफंक्शंस के प्रॉब्लम पुरुषों के अंदर कई बार देखने को मिलते हैं। फीलिंग नर्वस, मतलब कि नर्वस फील कर सकते हैं आप, फील कई बार थकान महसूस करना, वीकनेस फील करना, ड्रॉसीनेस, एनर्जी कम हो गई, मतलब कि काफ़ी थकान फील करता है पेशेंट, और सर दर्द जैसा कुछ लोग फील करते हैं, और नॉजिया, वॉमिटिंग। तो ये कुछ उसके कॉमन साइड इफेक्ट है। अगर ये साइड इफ़ेक्ट्स काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहे हैं या फिर सीवियर हो रहे हैं या फिर आपको बॉडी के ऊपर कोई सूजन वगैरह देखने को मिलती है, हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस देखने को मिलती है, तो तुरंत वो मेडिकेशंस को लेना बंद करना चाहिए और तुरंत आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को बता के डोज जो है वो चेंज करना चाहिए या फिर मेडिकेशन जो है वो चेंज करनी चाहिए। तो ये था स्पेशल VIDEO LECTURE HYPERTENSION के बारे में। तो ऐसे ही सीखिए अलग-अलग डिसीज़ और उनके TREATMENT के बारे में, MEDICINES के basic use, dose, side effect, warning, contraindications के बारे में सरल भाषा में एक साल तक PHARMAROCKS की ऐप ऊपर अफोर्डेबल प्राइस में। तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और एक्सेस करिए PDF and PPTs of our lecture affordable price में एक साल तक। तो अभी डाउनलोड करिए PHARMAROCKS Android एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, या फिर ये नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो study material, TEST SERIES and VIDEO LECTURE के लिए ज़रूर से डाउनलोड करिए PHARMAROCKS एप्लीकेशन। Android एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, APPLE iPhone ऐप है ऐप स्टोर के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.